नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल एस्पलेपियस अईरुवेदा में दोस्तों आज की सेसन में हम चर्चा करेंगे लॉंग से हुने वाले अद्भूत फायदों के बारे में इसके बेनिफिट्स के बारे में हम बताएंगे कि हमारे शरीपे लॉंग से कौन कौन से स्वास्तलाव राप्त होते हैं इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बनाने वाले हैं लॉंग से हम तेल कैसे बनाते हैं क्योंकि लॉंग के तेल का भी बहुत ही बेनिफिट्स हैं ताइए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं बेनिफिट्स के बारे में तो दोस्तों बेनिफिट्स से पहले कुछ बेसिक बाते हम बता दें लॉंग के बारे में लॉंग को हम अधिकानस्ता मशालों के रुप में इस्तमाल करते हैं लॉंग का जो ब्रिक्ष होता है उससे 9 वर्स पश्चात इसकी फूल को कलियों के रुप में सुपा कर लॉंग हमें प्राप्त होता है इसका बॉटनिकल नेम की अगर बात करें तो इसका बॉटनिकल नेम है सिजियम एरो मैटिकम इसमें कई औस अधिये गुण पाए जाते हैं जिसके कारण हमें कई स्वास्तलाब रापते हैं उनई स्वास्तलाब के बारे में हम आज लौंग से होने वाले नौ फायदों के बारे में बात करें आईए दोस्तों विडियो कोई स्टाट करते हैं सबसे पहला फायदा है health insurance, सिळ्डे़ध को कम करने में एक काफी करगर्ड उस्ती है दूसरा नंबर है दान्ट के दर्द को ये कम करता है कैसा भी असहनिये दान्ट की पीड़ा हो लॉंग का तेल लगा लीजिए या लॉंग दान्ट के तले रख लीजिए दान्ट का दर्द थोड़ी देर में छू मंतर हो जाएगा नमबर तीन नमबर है पाचन शक्ति को ये सही करता है ये पेट के कीड़ों को भी मारता है इसके अलावा साथ नमबर भूक बढ़ाने में काफी हद तक ये लॉंग काफी कारगर है आठ नमबर है सर्दी खासी इत्यादी में लॉंग काफी फायदे मंद और सदी के रूप में इस्तमाल होता है नौ नमबर है जॉइंट पेन इत्यादी में काफी राहत देता है लॉंग के तेल को जहां भी जॉइंट पेन है वहां पे लगाने से जॉइंट पेन में काफी रहत मिलता है दोस्तो ये थे लॉंग से हुने वाले कुछ फायदे जिनने आपको हम इस वीडियो में हम बताए आई होप आपको ये जनकारी अच्छी लगी होगी तो दोस्तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें वीडियो को अधिक से अधिक दोस्तों के बीच में शेयर करें जो दोस्त नए हो प्लेज वीडियो को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जनकारी के साथ धन्यवाद